असलाम अलेकूम फ्रेंज वेलकम टू तरन्नुम कीचन आज हम बनाएंगे बहुत ही तेश्टी रेसिपी चिकन पॉपकॉर्ण रेसिपी चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे सबसे पहले मैंने यहां पर लिया है चिकन बोल्लेस यहां पर मैंने चोटे-चोटे पीस कर ल आपको बास न पॉड़र नहीं है तो आप अधरग लसन का पेस डाल सकते हैं यहां पर दालेंगे हम लिमंजेस्ट इसे हम निम्बू के चिल्के को हमने ग्रेट कर लिया है तो यहां पर दालेंगे नमंग सादरनुसार इसे डालकर सभी तवाम चीजिए को मिक्स कर लेंगे अब बार कर देंगे 발ब कर देलेंगे एक अंटाग को अच्छे से फेंट लिया है अब इसे इन को डालेंगे तो इसे डाल कर हम मिक्स कर लेंगे गे लिए के घर डीये करीब बिस से तीस मीनट के लिए अच्छय से मेरिनेट होने के लिए जब तक हम यह एक और शama चिम्ब निम्बू का रस, हाला पीनिस, तो यहां पर मैंने हाला पीनिस का अचार लिया है, यहां पर डालेंगे चिली फ्लेक्स, चिली सॉस, यह सब डाल करना मैं अच्छे से मियोनिस को मिक्स कर लेंगे, यह अच्छे से मिक्स करने के वाद हम इसे पॉपकोर्ण साथ सब करेंगे, का ने करने म legs अब भी में यहां पर चेछ करें आप करूँ अ लगाखकर लुगा करोगा तो इसे हम फ्राइब कर लेंगे अच्छे से यहां पर देखिए इस तरह से कितना से कलर आया है हमारा चिकन बॉपकॉन का तो इस तरह से हम फ्राइब करेंगे और एक पेपर पर निकाल लेंगे यहां पर इस तरह से आप फ्राइब करेंगे कितना फुप्सुर्प है तो इस एक पेपर में निकाल लेंगे यहां पर देखे इस तरह से कितना से कलर आया है फ्राइए हो चुका है हमारा चिकन पॉपकॉन, यहां पर गर्मा-गरम, मियोर डिप के साथ सब करें गर्मा-गरम, तो फ्रेंज कैसी लगी आपको मेरी रेचीपी चिकन पॉपकॉन की, तो झाल झाल